अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. Viewers, एक नई वीडियो के साथ फिर से खुशामदीद। व्यूवर्स, आप लोगों को आज मेरी इस वीडियो में बहुत सारे टिप्स और हैक्स देखने को मिलेंगी जो कि डेली लाइफ में आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हैं।
तो ये देखिए, मेरे पास एक बॉटल है, पानी की बॉटल। जिनके घर में छोटे बच्चे होते हैं वो अपने बच्चों को स्कूल में देकर भेजते हैं, लेकिन क्या होता है कि बाज़ औक़ात बच्चों के हाथों से ये बॉटल गिर जाती है या शरारत करके वो गिरा देते हैं। तो इस तरह क्या होता है कि बॉटल की जो कैप होती है वो टूट जाती है, जिसकी वजह से बॉटल की कैप बार बार खुल रही होती है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, धागा ले लेंगे और इसको चार से पाँच दफ़ा हम घुमा कर ना इसकी एक रस्सी जैसी बना लेंगे और इस सुराख से इस धागे को हम गुजारेंगे और इस तरह से देखें जैसे मैं कर रही हूँ, इस तरह से गुजार लेंगे। और यहाँ पर अब मैं लगा लूँगी इसका ऊपर वाला कैप। अब इससे क्या होगा कि हम धागे को जब इसको अच्छे से बांध लेंगे ना बहुत अच्छे से, तो ये कैप भले बोतल गिरे लेकिन कैप नहीं खुलेगा इसका। तो ये बहुत ही अच्छा एक तरीका है कि आप लोग अगर टूट जाए आप लोगों की इस तरह की बोतल तो इस तरह से धागे को बांध कर आप लोग इसको सही कर सकते हैं। तो देखिए किस तरह से मैंने घर पर ही इसको ठीक कर लिया है बग़ैर कोई पैसे खर्च किए। तो आप लोग भी इस तरह से टूटी हुई बोतल को रिपेयर कर सकते हैं। मेरी दूसरी टिप बालों को लेकर है। अगर आप शैम्पू करते हो और आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ऑयली हैं और आपके सर पर बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है जिसकी वजह से आप बहुत परेशान हो, तो आपको अपने शैम्पू में नमक शामिल करके बालों को धोना चाहिए। इसके बहुत सारे फ़वाइद हैं। अगर आप घर में जो खाना पकाने वाला नमक होता है, आयोडाइज्ड जो सॉल्ट होता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। ये बालों को बढ़ने में मदद देता है, आपके सर की स्किन को जो है ना वो साफ़ करता है और इसके ये फ़ायदे हैं कि आपके सर पे जो भी डैंड्रफ होगा वो भी ख़त्म हो जाएगा वक्त के साथ साथ। तो आपने क्या करना है कि अपने शैम्पू में अगर आप बालों को शैम्पू से धो रहे हो और आपके बाल बहुत ज़्यादा ऑयली हैं, डैंड्रफ है, तो आपने क्या करना है कि तीन टेबल स्पून, मैं ये चमचा इसलिए ले रही हूँ क्योंकि हर घर में इस तरह के स्पून होते हैं, तो मैंने लेवल पर रख के यानी कि तीन हिस्सा आपने नमक लेना है और इसमें आप शैम्पू जो डालोगे ना वो दो हिस्से आप शैम्पू के डालोगे। अब आपकी मर्ज़ी, आप जितना वन टेबल स्पून यूज़ कर रहे हो या इस तरह के खाने के चम्मच। तो मैं तीन चम्मच मैंने इसमें तीन चमचे मैंने नमक के शामिल किए और इसमें दो चमचे मैं शैम्पू के शामिल करूँगी। तो इस तरह से मिक्स करके ना इसको अच्छे से उसके बाद आपने अपने बालों पर अप्लाई कर देना है। और जैसे स्क्रबिंग करते हैं ना हम स्किन की, वैसे ही स्क्रबिंग हो जाएगी इससे एक। तो इससे क्या होता है कि अगर आप अपने बाल वॉश करोगे ना तो मंथ में एक दफ़ा कम से कम, लेकिन अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है, आपकी सर पर बहुत ज़्यादा डेड स्किन है और आपके बाल बहुत ज़्यादा ऑयली हैं, तो आप पंद्रह दिन में एक दफ़ा भी यूज़ कर सकते हो। आप कोई सा भी नमक ले लो, सी सॉल्ट ले लो या हिमालय पिंक सॉल्ट होता है वो भी ले सकते हो, या अगर आपके पास इप्सम सॉल्ट है तो वो भी बालों में शाइन और वॉल्यूम लाता है। और हिमालयन सॉल्ट भी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, उसमें मिनरल्स होते हैं और अमाइनो एसिड बहुत ज़्यादा मौजूद होते हैं, जिसकी वजह से बालों में बालों की कंडीशन बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है और ग्रोथ भी अच्छी हो जाती है। हर चीज़ के इस्तेमाल के फ़ायदे और नुकसान दोनों होते हैं। अगर नमक आपके बालों के लिए फ़ायदेमंद है तो इसके साथ साथ इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल आपके बालों को खुश्क भी कर सकता है। तो इसलिए इसके इस्तेमाल में एहतियात कीजिए, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल भी बालों के लिए नुकसानदेह है। तीसरी हैक मेरी ये है कि हमारे पास देखिए इस तरह के शूज़ होते हैं, हम सर्दियों में जो है ना बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पहनाए रखते हैं, घर पर भी वो इसी तरह के शूज़ पहने घूमते रहते हैं। तो इनमें क्या होता है, सॉक्स के साथ पहनने की वजह से ना जो शूज़ होते हैं ना उनमें बहुत ज़्यादा स्मेल सी आने लग जाती है। तो आपने क्या करना है कि बच्चों वाला ही जो टेलकम पाउडर होता है, मीन्स के जो बेबी पाउडर होता है, वही आपने इसमें डाल कर रख लेना है। तो ये आपको नुकसान भी नहीं पहुंचाएगा और ये खुशबू, इससे क्या होता है कि आपकी जो बैड स्मेल आ रही होती है ना शूज़ में, वो भी ख़त्म हो जाती है और खुशबू आने लग जाती है। तो इस तरह अगर आप बच्चों के शूज़ में इस तरह से पाउडर डाल कर रखोगे ना, तो ये भी बहुत ही अच्छी एक टिप है जो आप लोग अपने घर पर ही कर सकते हो। अगर मेरी टिप पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जो मेरी चौथी टिप है ना वो ये है कि देखें हम लोग क्या करते हैं, हमारा जो भी हम डेली रूटीन में अपना पर्स यूज़ करते हैं ना, तो उसमें हम कोई भी ख़रीद फ़रोख्त करने के बाद सिक्के वगैरह ना ऐसे ही डाल देते हैं, जो कि जब भी हम नेक्स्ट टाइम इनको निकालते हैं ना तो वो हमें बहुत टाइम लग जाता है ढूंढने में, और शॉपकीपर के सामने तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाता है इनको तलाश करने में। तो क्या करेंगे कि हम हमारे पास इस तरह के ना छोटे छोटे से प्लास्टिक के बॉक्स होते हैं जिसमें बच्चों की चीज़ें आती है, कोई भी दस रुपये वाली चीज़ ना इसमें आ जाती है, बंटी या छोटी कोई मीठी मीठी चीज़ें होती है इसमें। तो हम क्या करते हैं, बच्चे जब खा लेते हैं तो हम फेंक देते हैं, लेकिन ये भी बहुत काम आने वाली चीज़ है। इसमें आप सिक्के डाल कर ना पर्स में इस तरह से रख दोगे तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप निकालोगे ना तो आपको तलाश नहीं करने पड़ेंगे, बस बॉक्स को निकालो और अपने सिक्के यूज़ करो। तो ये भी बहुत ही अच्छी एक टिप है जो कि आप लोग के बहुत ही ज़्यादा काम आ सकती है। नेक्स्ट टिप देखिए मेरे कि इस तरह के देखिए विटामिन डी के जो ड्रॉप्स होते हैं ना, हम छोटे बेबीज़ को ड्रॉप्स पिलाते हैं, तो ये वाली जब बॉटल खाली हो जाए ना तो आप लोग इसको ना फेंका मत करो, क्योंकि ये भी हमारे बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली चीज़ है डेली रूटीन में। तो मैं इसको देखिए क्या करूँगी, मैंने बहुत अच्छे इसको वॉश करके ना इसको मैंने ड्राई कर लिया था। और ये देखिए इसका जो जहाँ से ये ड्रॉपर जो होता है ना, ड्रॉपर टाइप बना होता है, ये भी अलग हो सकता है। तो मैंने इसको बहुत ही अच्छे से वॉश करके ना अब मैं इसमें क्या करूँगी, मैंने इसमें मशीन का जो ऑयल होता है ना, जो हम मशीन में डालते हैं, वही मैंने इसमें डाल लिया है। और इससे क्या होता है कि मशीन में ऑयल डालना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। जिससे हम जब भी हम मशीन में ऑयल डालते हैं तो उनकी कोई अलग सी बॉटल्स आती है जो हम ख़रीद कर लाते हैं। उससे क्या होता है, जब जैसे हम बॉटल को उल्टा करते हैं ना तो उसमें से ऑयल ना खुद से निकलने लग जाता है। लेकिन इसमें क्या होगा ना कि खुद से ऑयल नहीं निकलेगा। जब आप इसको प्रेस करोगे ना ज़रा इसके ड्रॉपर को, तभी इसमें से ऑयल निकलेगा। तो ये बहुत ही ईजी तरीका है कि इसमें से ऑयल भी नहीं गिरेगा और आप इजीली अपने मशीन में ऑयल भी लगा सकते हो। तो है ना बहुत ही अच्छी टिप। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को मेरी ये वाली टिप भी पसंद आई होगी। अगर चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को भी लाजमी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए। तो ये देखिए मेरी ये टिप भी आप लोग को बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है।
मेरी अगली टिप ये देखें, हमारे पास ना इस तरह के विजिटिंग कार्ड्स होते हैं या जब हम भी कोई भी नया कपड़ा ख़रीदते हैं या बैग वगैरह या कोई भी चीज़, तो उसमें इस तरह के टैग लगे हुए आते हैं, तो हम इनको फेंक देते हैं, लेकिन इनको फेंकना नहीं है, इसको भी हम बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। इस तरह के टैग ना बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनावट होती है इनकी, बिल्कुल ईज़िली ये ख़राब नहीं होते। तो हम क्या करेंगे, हम बुक मार्किंग के तौर पर भी इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे जो भी किताबें पढ़ने के शौकीन होते हैं या स्कूल गोइंग बच्चे होते हैं, वो एज अ मार्क मार्किंग भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से इसको अंदर किताब के अंदर रख कर बहुत ईज़िली हम यूज़ कर सकते हैं। और नेक्स्ट टिप देखें कि हमारे घर में इस तरह के छोटे डब्बे आते हैं दूध के या जूस वगैरह के, तो ये थोड़े थोड़े बच जाते हैं, तो हम क्या करते हैं इनको फ्रिज में रख देते हैं, ख़ासकर ये स्ट्रॉ वाले डब्बे। लेकिन जब हम इनको फ्रिज में रखते हैं तो ये बहुत ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं और जब जैसे ही हम इसको निकालते हैं बाहर तो ये स्ट्रॉ के ज़रिए ना कुछ थोड़ा सा जूस वगैरह निकल कर ना फ्रिज को गंदा कर देता है, यानी कि फ्रिज में गिर जाता है। तो हम क्या करेंगे, इस तरह के जो ट्रे होते हैं ना, हम जब भी कोई मेट्रो से या कहीं से भी शॉपिंग करते हैं, इसमें कोई फ़िश या बीफ वगैरह या मटन वगैरह ख़रीद के लाते हैं, तो इस तरह के ट्रे साथ में आती है। तो ये ट्रे भी काफ़ी अच्छी होती है, हम इसको दोबारा से रीयूज़ कर सकते हैं। इसको अच्छे से वॉश करके, इसको ड्राई करके इसके ऊपर हम इन जूस को डब्बों को रख कर ना हम इनको फ्रिज में सेट कर सकते हैं। इस तरह से क्या होगा कि आपका फ्रिज भी गंदा नहीं होगा और आ, आपके पास एक बहुत अच्छा Organiser भी आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से अगर आप लोग रख देंगे, देखिए पहले मैं रखती थी ना तो ये जो कांच वाला हिस्सा होता था ना, यहाँ पर ये जूस गिर जाते थे और ये जगह बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती थी। लेकिन अब मैं इस तरह से रखूँगी तो ये जूस फ्रिज में इस इसके ऊपर नहीं गिरेगा, बल्कि जो भी गिरेगा वो ट्रे पे गिरेगा और हम नेक्स्ट टाइम इसको वॉश कर लेंगे और फिर से यूज़ कर लेंगे। तो है ना बहुत अच्छी सी टिप।
मेरी जो नेक्स्ट टिप है ना, वो हम किचन में काम करने वाली ख़वातीनों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। छोटी सी टिप है लेकिन बहुत काम की टिप है। तो मैंने सोचा चलो आप लोगों को भी बता दूं कि गर्म कोई भी पतीली या सॉस पैन हो, कोई भी पतीली हो, उसको आप लोगों ने डायरेक्ट ठंडे पानी में नहीं रखना या इसके ऊपर कोई भी ठंडा पानी नहीं डालना। अगर आप डालेंगे तो इसका जो बॉटम वाला एरिया होगा ना वो टेढ़ा हो सकता है। तो लास्ट टिप देखिए, देखिए अभी मैंने चाय निकाली है, तो अब मैं इस चाय की पत्ती को ना डायरेक्ट डस्टबिन में या कचरे के शॉपर में नहीं डालूंगी। इससे क्या होता है कि स्मेल भी आ जाती है बहुत ही बुरी सी। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको वॉश करके अगर आपने कचरे में डालना है तो फिर आप कचरे में डालें या डस्टबिन में डालें,
नहीं तो आप लोग इसका एक और इस्तेमाल कर सकते हो कि इसको वॉश करने के बाद ना पौधों के गमले में डालें, इससे पौधे भी बहुत ही अच्छे जल्दी से बढ़ने लग जाते हैं। तो अगर आप लोग को मेरी टिप पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। कोई भी टिप पसंद आई हो तो मुझे कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, इससे मेरी हौसला अफजाई हो जाती है और मुझे मज़ीद वीडियोज़ बनाने का मौका मिल जाता है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह।